कि कि हम हैं इसलिए बिजो प्रेयाटिक सवाल करती हैं गायेट पेट sih मेडम, सरजरी के पहले किया कुछ डाइट अलगता है? हाँ, वो जरूरी होता है, हाई प्रोटीन डाइट होता है, जनरली पांच या साथ दिन से हम यह शुरू करवाते हैं, सरजरी के पहले मेडम यह बताया है कि नॉर्मल लाइट हम कब से ले सकते हैं? एसे स्टेज़ होते हैं, सबसे पहले हम पूरा लिक्विड डाइट होता है, उसके बाद दीरे जैसे जैसे दिन निकलते हैं, वैसे वैसे विल डू इट लाइट के हम लोग उसको सेमी सॉलिट देते हैं, और फिर फाइनली एक महीना हो जाए तब हम सॉलिट डाइट पे अच्छा आपके लिए रहता है, और हो सके उतना आप ओली फूड ये सब अवाइट करो तो आपके लिए ज्यादा बेटर होता है, लेकिन चांसे बढ़ जाते हैं, अगर जो आप रेगिलो फॉलॉप में ना रहूता है, मृणम ये बताईए कि सर्जरी के बाद कुछ कमज सर्जरी नहीं होती है, सर्जरी के दिन से ही हम दो तीन घंडे के अंदर ही वाप करना शरू कर सकते हैं और अल्मोस्त दिन पर तो हम अमरी रूटीन लाइफ में जा सकते हैं ये बताईए कि 5-10 कि अगर वजन जादा है तो भी क्या हमको अपरियाट्रिक सर्जरी की जबद पड़ती है क्या है? नई पर्टीकूलरी 30 BMI के अंडर होना तो ही हम जा बिरियाट्रिक सर्जरी के लिए एपेशन को कांडिडेट मानते हैं उसके पहले हम सिफ डाइट और एक्सराइज से वेट रड़क्शन करने को बता है !! अगर दाइट और रइक्सराइज के बाद भी वज़न करने होताँ तो हम क्या करेंगे? और चीज होती है डाएट पर एक्सराइज दोगशसान को कम होता है क्या होता है? कि मैंटें करना उसको बहुत ही टिφिकर हो जाता मेंटेनंस इस वेरी मच यह लाइफ मोडिफिकेशन चीज है आपने एक बार वह डिसिप्लिन लाया तो उसको मेंटेन करना है पिर वापस वही ओईली चीज और वही स्टॉफ पे वापस जाओ तो वह गेन करने ही वाला है हाँ इसक वज़े से आप ऐसे चीज कर सकते हैं बार उसके बाद भी एकमेंटेननेंस बयूक उना क्भूरी है अमेन भी के बताये कि रिट्रिक सर्चरी के बाद एकक्साइज या क्रजियस करना कर स्थिर्यों यहां बिल्कुल जरूरी है आपको एक maintenance जैसे मैंने आपको आगे भी बताया है, maintenance होना बहुत ज़रूर ही होता है, आपको आपके targeted weight पर पहुंचना हो, तो surgery तो अपना काम करेगी, बट exercise करोगे, तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा result मिलने के chances होता है.